फर्स्ट क्वेश्चन है, पादप द्वारा बड़ी मात्रा में अपेक्षित तत्व कौन सा होता है? आंसर है नाइट्रोजन। पादप किसके लिए यूज़ किया जाता है? पेड़ पौधों के लिए। जो पेड़ पौधों की जड़ें होती हैं उसमें ज़्यादा कौन से तत्वों को बांध कर रखता है? वो नाइट्रोजन को। नेक्स्ट है, बॉक्साइट किस खनिज का अयस्क है? आंसर है एल्यूमिनियम। बॉक्साइट जो होता है वो एल्यूमिनियम का खनिज अयस्क है। नेक्स्ट है, वायुमंडलीय हवा में सबसे प्रचुर घटक कौन सा होता है? आंसर है नाइट्रोजन। जो वायुमंडलीय हवा होती है उसमें जो नाइट्रोजन होता है वो सबसे अधिक रहता है। कितना रहता है? 78% रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध को मथने से क्रीम के अलग हो जाने का कारण क्या है? आंसर है अपकेंद्रीय बल। यदि दूध जो होता है उसको मथा जाए तो उससे उसमें जो क्रीम रहती है वो बाहर आ जाती है, तो वह कौन सी क्रिया के कारण होती है? उसमें लगे अपकेंद्रीय बल के कारण ऐसा होता है। नेक्स्ट है, तंतु आहार में शामिल है। आंसर है सेल्यूलोज। जो तंतु आहार रहता है उसमें सेल्यूलोज उपस्थित रहता है। सेल्यूलोज जो होता है वो उसको केवल जानवर ही पचा सकते हैं, इंसानों के लिए सेल्यूलोज को पचाना बहुत ही कठिन होता है। नेक्स्ट है, हमारे शरीर को ऊर्जा कौन सा पोषक तत्व देता है? आंसर है कार्बोहाइड्रेट। जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं। जैसे ग्लूकोज हो गया, हमारे शरीर को इंस्टेंट एनर्जी अगर देना है तो हमको क्या लेना पड़ेगा? ग्लूकोज। ग्लूकोज भी क्या है? कार्बो है। नेक्स्ट है, प्रकाश किरण पुंज जो अत्यधिक अत्यंत दिशिक हो क्या कहलाती है? लेजर। अत्यंत दिशिक हो मतलब कि टारगेटेड होना चाहिए, तो वो कौन सी हो किरणें होती है? वो होती है लेजर किरणें। लेजर किरणें क्या होती है? टारगेटेड किरणें होती है। जो किसी हमारे शरीर के किसी भी चीज़ का अगर इलाज करना है तो बहुत सी चीज़ें जो ऐसी होती है जो लेज़र के थ्रू होती हैं, तो ये क्या होती है? टारगेटेड होती है, यानी कि जिस चीज़ का हमको जिस जगह पे करना है वही चीज़ पे ये एकत्रित होती है। नेक्स्ट है, जुकाम किस प्रकार होने वाला रोग है? आंसर है वायरल। जो जुकाम होता है वो वायरल डिसीज़ है, यानी कि फैलने वाली चीज़ है। नेक्स्ट है, गतिशील वैद्युत आवेश पैदा करता है चुंबकीय क्षेत्र। जो चुंबकीय क्षेत्र होते हैं उन लोग वैद्युत आवेश जो है वो पैदा करते हैं। नेक्स्ट है, परावर्तित प्रकाश में ऊर्जा आपतन कोण के बढ़ने के साथ बढ़ती है। यदि कोई किरणें परावर्तित हो रही है तो उसमें क्या होगा? आपतन कोण अगर बढ़ेगा तो उसमें जो परावर्तित प्रकाश में ऊर्जा जो होगी वो भी बढ़ेगी।
नेक्स्ट है, मलेरिया रोग पैदा होने का कारण कौन सा है? आंसर है प्रोटोजोआ। जो मलेरिया होता है वो किसके कारण होता है? प्रोटोजोआ के कारण होता है। जो पेचिश होता है वो भी प्रोटोजोआ के कारण होता है। कालाजार होता है वो भी प्रोटोजोआ के कारण होता है। और जो सोने की बीमारी होती है वो भी प्रोटोजोआ के कारण होता है। नेक्स्ट है, ग्रीन हाउस प्रभाव का क्या अर्थ है? आंसर है वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के साथ सौर ऊर्जा का विपाशन। यानी कि जब हमारी वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जब बढ़ जाती है तो उसमें क्या होता है? ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है। नेक्स्ट है, किसी परमाणु में परिक्रमण कर रहे किसी इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा कभी धनात्मक नहीं हो सकती। इलेक्ट्रॉन क्या होती है? हम लोग देखिए इलेक्ट्रॉन को इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन में जो आवेश होती है वो ऋणात्मक आवेश होती है, तो उसमें कभी भी उसकी जो आवेश होती है वो धनात्मक नहीं हो सकती। नेक्स्ट है, चालन बैंड इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता छिद्रों से अधिक होती है क्योंकि उनमें क्या होता है? ऋणाश ऋण आवेश होता है। नेक्स्ट है, न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? सदा उसके परमाणु क्रमांक से अधिक होती है। जो द्रव्यमान की संख्या होती है वो मास जो होती है वो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन का जो होती है वो सम होती है, इसलिए जो द्रव्यमान संख्या होती है हमेशा उसके परमाणु संख्या से अधिक होती है, क्योंकि जो प्रोटॉनों की संख्या होती है वो लगभग उसके परमाणु क्रमांक के बराबर होती है। फिर उसमें हम लोग न्यूट्रॉन भी जोड़ देते हैं, इसलिए क्या होती है, जो द्रव्यमान संख्या होती है उसके परमाणु क्रमांक से अधिक हो जाती है। नेक्स्ट है, प्रिज्म से गुजरने पर प्रकाश का कौन सा रंग सबसे अधिक विचलन दर्शाता है? आंसर है बैंगनी। जब हम प्रिज्म से प्रकाश को गुजारते हैं तो वो क्या होती है, सात रंगों में विभक्त हो जाती है। तो जो तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है वो लाल रंग की होती है, बैंगनी रंग की तरंग दैर्ध्य कम होती है। लाल रंग की तरंग दैर्ध्य अधिक होती है क्योंकि वो क्या होता है, फैलता नहीं है, वो ज़्यादा विचलित नहीं होता है। लेकिन बैंगनी रंग की तरंग दैर्ध्य जो होती है कम होती है क्योंकि वो अधिक विचलित हो जाती है। नेक्स्ट है, ट्रांसफार्मर के क्रोड के लिए सर्वोत्तम द्रव्य कौन है? आंसर है नर्म लोहा। जो ट्रांसफार्मर है उसका जो क्रोड है वो किसका बना हुआ होता है? नर्म लोहे का बना हुआ होता है। नेक्स्ट है, कोयले की खानों में प्रायः विस्फोट करने वाली गैस कौन सी होती है? आंसर है मीथेन। कोयले की खानों में अक्सर जो है वो विस्फोट देखा जाता है, तो वो कौन सी गैसों के कारण होता है? वहाँ पर उपस्थित मीथेन गैस के कारण में होता है। मीथेन गैस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है सी एच फोर। नेक्स्ट है, सीसा का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क क्या है? आंसर है सीसा का जो अयस्क है वह है गैलना। नेक्स्ट, प्रोटीन मुख्यतः किस प्रकार का आहार है? आंसर है नाइट्रोजनी आहार। प्रोटीन में क्या होता है, नाइट्रोजन युक्त जो आहार होते हैं वो ज़्यादा मिलता है। नेक्स्ट, जूट किस प्रकार की फसल है? आंसर है रेशे वाली व्यापारिक फसल है। नेक्स्ट है, कुनैन किस पेड़ की छाल से निकलती है? आंसर है सिनकोना।
नेक्स्ट है, हैलोजन में सबसे अधिक अभिक्रियाशील कौन है? आंसर है ब्रोमीन। हेलो, हैलोजन में जितने भी हैलोजन तत्व हैं उनमें सबसे अधिक क्रियाशील कौन सी है? ब्रोमीन है। नेक्स्ट है, सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती है? आंसर है हिरण की। सबसे बड़ी आंखें जो होती है वो हिरण की होती है। हिरण की आंखें क्या होती है, हमारे जितने भी मनुष्य हैं उनसे मिलती जुलती रहती है। अगर किसी मनुष्य की आंखें डिफेक्टेड हो जाती है तो हिरण की आंखें भी लगाई जाती है। नेक्स्ट है, आज कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश कौन सा है? आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका से कार्बन डाइऑक्साइड जो है सबसे अधिक मात्रा में उत्सर्जित होती है। और कार्बन डाइऑक्साइड मात्रा क्या, जो इसकी मात्रा होती है वो क्या करती है, ग्रीन हाउस इफेक्ट को बढ़ाती है, ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में उपयोग किए जाते हैं? आंसर है विद्युत। विद्युत उद्योग में अभ्रक जो है वो कच्चे माल के रूप में उपयोग किया जाता है। और हमारे भारत में अभ्रक जो है वो कहाँ पाया जाता है? आप लोग इसका आंसर मेरे को कमेंट बॉक्स में सब लोग आंसर बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, विद्युत प्रेस का आविष्कार किसने किया था? आंसर है हेनरी सीले ने। जो विद्युत प्रेस होता है उसका आविष्कार किसने किया था? हेनरी शीले ने किया था। नेक्स्ट है, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है क्योंकि प्रेशर कुकर के अंदर का दाब अधिक रहता है। देखिए, दाब अधिक होगा तो खाना जल्दी पकेगा। अब दाब कैसे अधिक होता है? प्रेशर कुकर रहता है, उसमें ऊपर में ढक्कन लगी हुई थी, वो एयर टाइट रहती है, तो क्या करता है, जितने भी वहाँ पे भाप बनते हैं वो उसी के अंदर रहती है कुकर के अंदर, जिसके कारण वहाँ पर जो दाब रहता है, प्रेशर रहता है, वो बढ़ जाता है, जिसके कारण खाना जो है वो बहुत अधिक जल्दी पक जाते हैं। नेक्स्ट है, दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक क्या होता है? आंसर है बढ़ता है। दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक बढ़ता है। यदि आप दाब को बढ़ाएंगे तो जो जल होगा वो जल्दी से क्या हो जाएगा, गर्म होगा, तो इसलिए दाब बढ़ाने पर उसका क्वथनांक जो है वो बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह न्यूटन का कौन सा नियम है? आंसर है यह न्यूटन का जो है थर्ड लॉ है। किसी भी क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया बल लगती है। जैसे कि एग्जाम्पल, हम लोग ज़मीन पर चलते हैं तो हमारी पैर ज़मीन पर जाती है, हमारे पैर के द्वारा ज़मीन पर जो है एक बल लगाया जाता है, ज़मीन वापस से उसी दिशा में एक बल लगाती है जिसको प्रतिक्रिया बल कहते हैं, तो जिसके कारण बैलेंस्ड होता है। तो वही चीज़ है न्यूटन का तीसरा नियम। नेक्स्ट है, तांबा कॉपर का शत्रु तत्व कौन सा है? गंधक। नेक्स्ट है, उगते हुए व डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत होता है, क्यों? आंसर है लाल रंग का प्रकीर्णन जो होता है वो सबसे कम होता है।
नेक्स्ट है, रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी? आंसर है हेनरी बेकरेल ने। जो रेडियो एक्टिवता होती है वो उसकी खोज किसने की थी? हेनरी बेकरेल ने। नेक्स्ट है, दो समतल दर्पण एक दूसरे से साठ डिग्री के कोण पर झुके हैं, उनके बीच में एक गेंद के बने प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होगी? इसका एक फॉर्मूला होता है 360 divide by theta minus one. 360 को हम लोग 60 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? 6 माइनस वन यानी कि 5। तो जो समतल दर्पण है उनके बीच में जो 60 डिग्री का कोण है और उनके बीच में गेंद की प्रतिबिंब की संख्या क्या होगी? 5 होगी। 360 डिवाइड बाय थीटा, जो भी थीटा दिया होगा, माइनस वन। नेक्स्ट है, पानी के अंदर हवा का एक बुलबुला किस तरह बर्ताव करता है? आंसर है एक अवतल लेंस की तरह। पानी के अंदर जो हवा का बुलबुला रहता है वह एक अवतल लेंस की तरह व्यवहार करता है। नेक्स्ट है, इकाइयों की समस्त व्यवस्थाओं में किस इकाई की मात्रा समान होती है? आंसर है विशिष्ट गुरुत्व की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई मनुष्य समतल दर्पण की ओर 4 मीटर पर सेकंड की चाल से आ रहा है तो दर्पण में मनुष्य का प्रतिबिंब किस चाल से आता हुआ प्रतीत होगा? तो देखिए, हम लोग दर्पण के सामने जिस जैसे कि वी वेग से जा रहे हैं, वी मीटर पर सेकंड से हम लोग दर्पण की ओर आगे बढ़ रहे हैं, तो उसमें जो हमारा इमेज दिखाई देता है दर्पण में, तो हम लोग को क्या लगेगा, वो 2 मीटर पर सेकंड की वेग से आता हुआ प्रतीत, यानी कि डबल चाल से वो हमारा प्रतिबिंब हमारी तरफ बढ़ रहा है ऐसा प्रतीत होगा। तो 4 का हम लोग को डबल करना पड़ेगा क्योंकि प्रतिबिंब क्या है वो डबल से आती हुई प्रतीत होती है। तो 4 इंटू टू एट, तो जो प्रतिबिंब है मनुष्य का प्रतिबिंब वो किस चाल से आता हुआ प्रतीत होगा, 8 मीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट है, कारों, ट्रकों और बसों में ड्राइवर की सीट के बगल में कौन सा दर्पण लगा हुआ होता है? आंसर है उत्तल दर्पण। नेक्स्ट है, ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं वे क्या कहलाते हैं? उपधातु कहलाते हैं। जैसे कि हो गया जर्मेनियम, सिलिकॉन, ये क्या है? उपधातु हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पति विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है? आंसर है थियोफ्रेस्टस। वनस्पति विज्ञान को इंग्लिश में बॉटनी कहा जाता है, तो वनस्पति विज्ञान के जनक कौन कहे जाते हैं? थियोफ्रेस्टस। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है? आंसर है इस्पात में। हमें ध्वनि की चाल सबसे अधिक किसमें होती है? इस्पात में होती है। नेक्स्ट है, एक व्यक्ति घूमते हुए स्टूल पर बाहें फैलाए खड़ा है, एकाएक वह बाहें सिकोड़ लेता है तो स्टूल का कोणीय वेग क्या होगा? आंसर है बढ़ जाएगा। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर एक बम विस्फोट होता है, इसकी आवाज़ पृथ्वी पर सुनाई देगी या नहीं? आंसर है सुनाई नहीं देगी। चंद्रमा पर कोई भी क्रिया होती है वो हम हमें पृथ्वी पर सुनाई नहीं देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का कारण क्या है? आंसर है पलायन वेग। नेक्स्ट है, यदि किसी सरल लोलक की लंबाई चार प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल क्या होगा? इसका फॉर्मूला होता है T equal to two pi under root L. तो लंबाई क्या हो रही है? चार प्रतिशत बढ़ रही है। अगर हम लोग अंडर रूट फोर रखेंगे एल की जगह तो क्या हो जाएगी? टू बाहर आएगी, तो कितना प्रतिशत बढ़ेगा उसका आवर्तकाल? दो प्रतिशत बढ़ जाएगी। नेक्स्ट है, एक लड़की झूला झूल रही है और उसके पास एक अन्य लड़की आकर बैठ जाती है, तो झूले का आवर्तकाल क्या रहेगा? अपरिवर्तित रहेगा। नेक्स्ट है, हम रेडियो की घुंडी घुमाकर विभिन्न स्टेशनों के प्रोग्राम सुनते हैं, यह संभव है किसके कारण से? अनुनाद के कारण से। नेक्स्ट है, वेंचुरी मीटर से क्या मापने हैं? आंसर है जल के प्रवाह की दर। वेंचुरी मीटर से हम लोग जो जल के प्रवाह होती है उसकी दर को मापते हैं कि जल जो है किस दर से बह रही है। नेक्स्ट है, चौराहों पर पानी के फुव्वारे में गेंद नाचती रहती है क्योंकि पानी का वेग अधिक होने से दाब घट जाता है। नेक्स्ट है, यदि द्रव्यमान अपरिवर्तित हुए बिना पृथ्वी सिकुड़ कर अपनी वर्तमान त्रिज्या की आधी रह जाए तो दिन कितना होगा? वो भी बारह घंटे का होगा।